Friends, welcome back to another amazing video. और आज मेरे सामने खड़ी है महिंद्रा की एक दमदार एसयूवी। और आज मैं रिव्यू नहीं करने वाला हूँ, आज मेरे से जो है इमोशन निकलेंगे इस गाड़ी के लिए। मेरे सामने खड़ी है महिंद्रा की Scorpio N और one of my favourite car है। अगर आप कोई भी ऐसी गाड़ी प्लान कर रहे हो जो एसयूवी हो, ट्रू एसयूवी हो, दमदार इंजन के साथ हो, बिल्ड क्वालिटी दमदार हो, फीचर्स के मामले में, स्पेस के मामले में, ओवरऑल जो क्वालिटी है, रिलायबिलिटी है, हर एक चीज़ के मामले में आपको एक गाड़ी पसंद आ रही है और आप प्लान कर रहे हो कोई ऐसी गाड़ी, तो आपके लिए एक बेहतरीन कार ले आया हूँ मैं, जिसका नाम है महिंद्रा Scorpio N. और ये बिल्कुल ही टॉप एंड वेरिएंट है, फोर बाई टू के साथ आएगा, रेयर व्हील ड्राइव के साथ, डीजल है और ऑटोमेटिक के साथ आएगा। अब चीज़ें इसके अंदर क्या क्या मिल जाती है, फीचर्स क्या क्या मिल जाते हैं, प्राइसिंग क्या क्या मिल जाते हैं, सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं फुल एक रिव्यू को, जानते हैं प्रोडक्ट के बारे में कि ये ऑफर क्या कर देता है, और आपको इस वीडियो में एक जेन्युइन रिव्यू इस गाड़ी के बारे में पता चल जाएगा, जिसकी वजह से आपको एक कहीं ना कहीं ये चीज़ पता चल जाएगी और आपको अपना जो पैसा है कहाँ डालना है ये भी चीज़ पता चल जाएगी। तो एक बार स्टार्ट करते हैं। अगर आप की की बात करते हैं, कुछ इस तरीके की देखने को मिल जाएगी, फ्लिप की देखने को मिलती है। हालांकि इस गाड़ी के अंदर पुश बटन वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती है। दोनों ही की अगर आप देखेंगे तो दोनों ही की आपको जो है सेंटर लॉकिंग के साथ स्मार्ट की देखने को मिल जाती है। टिपिकल जो महिंद्रा की आती है वही आपको देखने को इसके अंदर मिल जाएगी। तो बात कर लेते हैं प्रोडक्ट की। अब महिंद्रा स्कॉर्पियो की आपने वीडियो दुनिया भर की देखी होगी, दुनिया भर की, ठीक है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक गाड़ी का एक बेहतरीन एडवांटेज बताना चाहूँगा। वो एडवांटेज क्या है जी, मैं बताता हूँ जी। आपके पास अगर 30 लाख रुपए हैं तो इस गाड़ी के लिए आप जा सकते हैं। आपके पास अगर कम पैसे हैं, 14-15 लाख रुपए भी हैं, तब भी आप इस गाड़ी के लिए जा सकते हैं। फिलहाल हमारे पास जो है टॉप एंड वेरिएंट खड़ा है तो ये 30 लाख प्लस तक जाता है। लेकिन अगर आप इसके बेस वेरिएंट की Z2 की बात करते हैं तो लगभग लगभग 14 लाख रुपए तक की वो ऑन रोड मिल जाती है। तो कहीं ना कहीं आपको एक बड़ी गाड़ी प्लान कर रहे हो, आपकी फैमिली बहुत बड़ी है, या फिर अगर आपको बहुत ज़्यादा पसंद है एसयूवीज़ और आपको एक फुल साइज़ एसयूवी चाहिए कम छोटे से प्राइस के अंदर, तो ये काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन ऑप्शन रहने वाला है। अगर आप इसके कॉम्पिटिशन्स में प्रोडक्ट की बात करते हैं तो सीधा कॉम्पिटिशन इसके साथ आता है फॉर्च्यूनर का, ग्लॉस्टर का, और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, लेकिन ये मेन दुश्मन इस गाड़ी के हैं। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं, आप देसी कंपनी पे भरोसा करते हैं, यानी कि महिंद्रा कंपनी पे भरोसा करते हैं, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन ये प्रोडक्ट रहने वाला है। और एक चीज़ और बता दूं, रिलायबिलिटी में आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि एक गाड़ी Scorpio N दिल्ली से लंदन ट्रैवल कर रही है, वो आपको यूट्यूब पे वीडियो दिख जाएगी और उसका परफॉर्मेंस भी आपको सारी चीज़ें पता चल जाएगी, तो वो भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। कहीं ना कहीं आपको रिलायबिलिटी में इतना इशू नहीं आएगा। अब गाड़ी के बारे में बात कर लेते हैं, क्या कुछ चीज़ें इसके अंदर मिलेगी। अब तो एक फुल साइज एसयूवी मिलती है, डायमेंशन वगैरह आपको सारी चीज़ दिख रही होगी। अब वहीं अगर हम बात करते हैं फ्रंट की, तो कुछ इस तरीके का पूरा ही प्रोफाइल देखने को मिलता है। प्रोजेक्टर मिल जाएगा, एलईडी बेस्ड आपको प्रॉपर जो है सेटअप देखने को मिल जाता है, इंडिकेटर फ्लोटिंग टाइप मिलेगा। बाकी अगर आप नीचे देखते हैं तो हल्का सा जो है ये कुछ स्कॉर्पियो का जो है पूरा ही आपको यहाँ वो चीज़ देखने को मिलेगी। डंक जो होता है स्कॉर्पियो का, वही आपको जो है यहाँ डिज़ाइन पैटर्न देखने को मिलेगा। फॉग लैम्प्स यहाँ देखने को मिल जाते हैं। सिल्वर कलर बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है इस गाड़ी को, कॉम्पैक्ट सा बना दे रहा है, लेकिन ये सच में बहुत बड़ी गाड़ी है। अगर आप इसके स्पेस की बात करते हैं, हाइट की बात करते हैं, ओवरऑल जो चीज़ें हैं काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन इस गाड़ी की मिल जाती है। अब चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं इसकी व्हील्स की, तो कुछ इस तरीके का व्हील मिल जाएगा। 255 60 आर 18 इंची का आपको जो है एलॉय व्हील मिल जाता है। डुअल टोन का आपको जो है पूरा ही सेटअप मिल जाएगा। और वहीं अगर हम बात करते हैं, कुछ इस तरीके का साइड प्रोफाइल मिल जाता है, बहुत ज़्यादा मैसिव है। मैंने वाइड एंगल पे कर रखा है तब ये गाड़ी पूरी आ रही है। अब देखो कितनी ज़्यादा मैसिव गाड़ी है। ओवरऑल जो लेंथ है गाड़ी की काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, तो एक फुल साइज एसयूवी आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगने वाली है। वहीं अगर हम बात करते हैं ओआरवीएम की, तो फोल्ड एंड फोल्ड ये इलेक्ट्रॉनिक वे में हो जाते हैं, एडजस्ट भी हो जाते हैं और एलईडी टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। को ड्राइवर साइड भी आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाएगा। यहाँ भी आपको क्रोम का एलिमेंट यहाँ यूज़ किया मिलता है। पीछे भी डिस्क इसके अंदर ऑफर किया गया है। और वहीं अगर हम बात करते हैं फ्यूल लिड आप जो है बाहर से ही एक्सेस कर सकते हैं जब गाड़ी अनलॉक होगी तो। और अगर आप यहाँ देखेंगे तो डीईएफ का जो है पूरा ही आपको सेटअप देखने को मिल जाएगा। ये डीजल का सेटअप आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। एड्रोनॉक्स है गाड़ी के अंदर और पीछे का प्रोफाइल क्या खूबसूरत लगती है देखने में। और वहीं अगर आप देखोगे तो प्रॉपर जो टेल लैंप है, ओवरऑल जो चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। ओवरऑल जो साइज़ है इस गाड़ी का पर्सनली मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इस प्राइस पॉइंट पे काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन वैल्यू ये आपको प्रोवाइड कर रही है। और वहीं अगर आप देखेंगे तो पीछे भी जो है यहाँ रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल जाता है, wiper, defogger, high mount stop lamp और ऊपर के साइड आपको शार्क फिन एंटीना भी देखने को मिल जाएगा। Scorpio N का बैज देखने को मिल जाता है। बाकी जो जितनी भी चीज़ें हैं क्लीन देखने को मिलेगी। यहाँ आपको स्कर्टिंग का पार्ट मिल जाएगा और ये रिवर्स लैंप देखने को मिलता है। ये आपको जो है रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं और यहाँ कैमरा मिल जाएगा। ये आपको नया फ्रेश महिंद्रा का लोगो देखने को मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं बाहर की, बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है, खूबसूरत लग रही है। ओवरऑल जो कलर है बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब अगर आप देखेंगे तो क्वार्टर पैनल का जो साइज़ है बहुत ज़्यादा बेहतरीन है, जिसकी वजह से थर्ड रो में आपको एक बेहतरीन जो है एरीनेस फील होने वाली है। वो सारी चीज़ें अंदर जाके बताऊंगा। और एक चीज़ और अगर आप देखेंगे तो इसका जो ये सिल्वर पैटर्न जा रहा है, एक तरीके से डंक लग रहा है। जो स्कॉर्पियो का जो डंक होता है ये उसी तरीके का जो है पैटर्न देखने में लगता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। साइज़ भाई बहुत मैटर करता है अगर आप कोई भी गाड़ी लेते हैं तो साइज़ मतलब रोड प्रेजेंस सिर्फ एक गाड़ी के साइज़ की वजह से बनती है। तो ये कहीं ना कहीं ये रोड प्रेजेंस ज़रूर ग्रैब करती है, लोगों का अटेंशन ग्रैब करेगी ये गाड़ी अगर आप इसको परचेज़ करते हैं तो। और वहीं अगर हम बात करते हैं इंटीरियर की, तो एक बार इंटीरियर में चल ही लेते हैं, उन सब चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ से मैंने डोर्स इसके ओपन कर दिए हैं। कुछ इस तरीके का डोर ट्रिम देखने को मिल जाता है, ब्लैक और ब्राउन का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। और वहीं अगर आप देखेंगे तो ये आपको सॉफ्ट टच देखने को मिलता है, ये हार्ड प्लास्टिक है, डोर्स यहाँ से ओपन हो जाएंगे, सारे ही कंट्रोल्स मिल जाते हैं, O R V M fold and fold, adjust, power window से रिलेटेड सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिल जाएगी। स्पीकर का सेटअप, ट्विटर का setup, bottle holder, document holder, सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। अब वहीं अगर हम बात करते हैं सीटों के एडजस्टमेंट की, तो इलेक्ट्रॉनिक बेस्ड आपको सीट एडजस्ट आप इसके कर सकते हैं। फुल्ली लेदराइट सीटें इसके अंदर ऑफर की गई है। डुअल टोन में जो है इसकी सीटें देखने में मिलती है। और अगर आप इसकी बात करते हैं तो ये लंबार्ड सपोर्ट इसके अंदर मिल जाता है। अब एक बार चलते हैं जी इंटीरियर में और बात करते हैं इंटीरियर में क्या कुछ चीज़ें इसके अंदर मिलती है। आ चुके हैं जी फर्स्ट फ्लोर पे और फर्स्ट फ्लोर का जो पूरा ही एक्सपीरियंस है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और वहीं अगर हम बात करते हैं इंटीरियर की तो क्या कुछ चीज़ें इसके इंटीरियर में देखने को मिलती है, उन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। अब जो चीज़ें इसके अंदर देखने को मिलेगी, फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग देखने को मिल जाता है। और यहाँ अगर आप देखेंगे तो यहाँ क्रूज कंट्रोल से रिलेटेड कंट्रोल मिल जाते हैं, यहाँ एमआईडी से रिलेटेड कंट्रोल मिल जाते हैं और स्टीयरिंग फुल्ली रैप्ड आपको देखने को मिलेगा। और स्टीयरिंग के एडजस्टमेंट की बात करते हैं तो ये टिल्ट हो जाता है, टेलीस्कोपिक एडजस्ट नहीं होता है। वहीं अगर हम बात करते हैं, यहाँ आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिल जाते हैं और कुछ इस तरीके के वाइपर के कंट्रोल आपको देखने को मिल जाएंगे और कुछ इस तरीके का पूरा ही सेटअप मिल जाता है। अंदर आपको जो है क्लस्टर इधर देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको एक डिजिटल क्लस्टर भी मिल जाता है, जिसके अंदर मैप वगैरह चलता रहेगा। और यहाँ अगर आप देखते हैं एनालॉग बेस्ड भी क्लस्टर यहाँ देखने को मिलता है, टैकोमीटर मिल जाएगा, स्पीडोमीटर भी यहाँ देखने को मिल जाता है। और वहीं अगर हम बात करते हैं चीज़ों की, सेंटर कंसोल आपको बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगने वाला है। एसी वेंट्स यहाँ देखने को मिल जाते हैं और एक डिस्प्ले मिल जाएगा जिसकी मैट फिनिश क्वालिटी है और अच्छी लग रही है। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले दोनों ही चीज़ें इसके अंदर आराम से चल जाती हैं। यहाँ अगर आप देखते हैं सारे ही कंट्रोल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ अगर आप देखेंगे तो यहाँ भी एसी का कंट्रोल आपको देखने को मिल जाएगा। डुअल जोन एसी इसके अंदर आपको मिलता है, तो डुअल जोन में भी जो है आप इसको आराम से चला सकते हैं। और अगर आप यहाँ देखते हैं तो यहाँ आपको ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं। जैप पे है ये, जूम और जिप मोड, तीन मोड इसके अंदर मिल जाते हैं। और वहीं अगर आप देखेंगे यहाँ ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ कर सकते हैं, हिल डिस्टेंस कंट्रोल, ये हैजार्ड लाइट का बटन है, आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है और ये है जी इसका फ्रंट कैमरा। तो यहाँ से आप चीज़ें अपने अकॉर्डिंग चेक कर सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन कैमरा है। मतलब वो उस हिसाब का नहीं कहेंगे जो बाकी गाड़ियाँ ऑफर करती है, लेकिन अच्छा है, काम चल जाएगा। बाकी अगर आप देखते हैं कुछ स्पेस, यहाँ दो यूएसबी सॉकेट मिल जाते हैं, यहाँ एयर बैग के नोटिफिकेशन आते रहेंगे। बाकी कुछ इस तरह का गियर बॉक्स इधर मिल जाता है, गियर नॉब आप इसको कह लो। और यहाँ अगर आप देखते हैं पी आर एन डी और मैनुअल का भी ऑप्शन इधर देखने को मिल जाएगा। मैनुअल के लिए यहाँ कोई भी पेडल शिफ्टर्स नहीं दिए गए हैं। सोनी का प्रीमियम साउंड इसके अंदर मिल जाता है, I R V M कुछ इस तरीके का है। और ओवरहेड यूनिट की बात करते हैं, एलईडी बेस्ड आपको जो है पूरा ही लैंप का सेटअप इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप जो है सनरूफ इसकी ओपन कर सकते हैं और पूरी ही मैसिव सनरूफ इसके अंदर देखने को मिल जाएगी और बहुत ज़्यादा बेहतरीन सनरूफ इसकी ओवरऑल है। और ओवरऑल जो साइज़ है इसका रेगुलर वाली से थोड़ा सा बड़ा है, क्योंकि गाड़ी भी तो बड़ी है ना, फिर ये चीज़ें हैं। और अगर आप इसकी बात करते हैं, यहाँ आपको मिल जाता है एक सनग्लास होल्डर। और वहीं अगर हम बात करते हैं इधर की, तो यहाँ आपको जो है एक पर्ची मिल जाती है, यहाँ टिकट होल्डर मिल जाएगा, ये स्पीकर का सेटअप दिया गया है। और अगर आप इधर की बात करते हैं तो यहाँ एक वैनिटी मिरर ऑफर किया गया है विद लाइट। तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन चीज़ें हैं। और दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं, हैंड ब्रेक। और वहीं अगर हम बात करते हैं पूरा ही सॉफ्ट टच इसके अंदर ऑफर किया गया है। और इधर की बात करते हैं तो यहाँ आपको स्पेस मिल जाता है अच्छा खासा, ठीक ठाक स्पेस है, मोबाइल वगैरह आप इसके अंदर रख सकते हैं। और ग्लव बॉक्स की बात करते हैं तो कूल ग्लव बॉक्स मिल जाता है विद लाइट। और पूरा ही जो पार्ट आप देख पा रहे हैं सारा ही सॉफ्ट टच इसके अंदर जो है ऑफर किया गया है। स्टीयरिंग पे, को ड्राइवर साइड, पिलर पे एयरबैग, सारी चीज़ें इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। तो ओवरऑल कैसा लग रहा है? और हुड अगर आप देखेंगे ना तो ये मेरी आईज़ की हाइट है, हुड मेरे को पूरा ही नज़र आ रहा है। कहीं ना कहीं जो फील है ना इस गाड़ी का वो आपको ज़रूर मिलेगा। मतलब फील वाली अगर आपको गाड़ी चाहिए ना तो आप फील वाली गाड़ी को जो है स्कॉर्पियो कह सकते हैं। मतलब कम पैसे में एक बेहतरीन गाड़ी। ये तो चलो मैं आपको टॉप एंड वेरिएंट दिखा रहा हूँ, लेकिन अगर आप इसका बेस वेरिएंट भी देखते हैं तो वो भी कहीं से कम नहीं लगता है यार। उसके अंदर सिर्फ अलॉय डलवा दो, म्यूजिक सिस्टम भी आता है, गाड़ी आपकी बिल्कुल ही रेडी हो जाएगी, कोई भी चीज़ें अलग से करवाने की जरूरत नहीं है। बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। मैंने अपने चैनल पे बेस वेरिएंट का जो है रिव्यू किया हुआ है, तो आप जरूर से जरूर देख सकते हैं। अब एक बार चलते हैं जी पीछे, पीछे क्या कुछ स्पेस मिल जाता है। बात कर लेते हैं रेयर प्रोफाइल की, तो कुछ इस तरीके का डोर ट्रिम देखने को मिल जाएगा। पीछे भी आपको जो है ब्राउनिश फिनिश देखने को मिल जाती है, पूरा ही सॉफ्ट टच यहाँ देखने को मिलेगा। पियानो ब्लैक फिनिश का ट्रीटमेंट, यहाँ से डोर्स ओपन हो जाएंगे। यहाँ कुछ सेटअप मिल जाता है बोतल होल्डर के लिए। यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ के साइड स्पीकर का सेटअप मिल जाता है। और सिक्सटी फोर्टी इसके अंदर आपको सीटें जो है मिल जाती है और आर्मरेस्ट मिल जाएगा, तीन हेडरेस्ट मिल जाएंगे, जिसमें से दोनों ही जो है एडजस्टेबल मिलते हैं, एक एडजस्टमेंट के साथ नहीं आएगा। अब एक बार चलते हैं जी इंटीरियर में, और इसके लिए आपको जो है फर्स्ट फ्लोर पे चढ़ना पड़ेगा। तो ये आपका स्टेप है और आप फर्स्ट फ्लोर पे चढ़ जाएंगे। जो स्पेस है ना काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिलता है। नी रूम की बात करते हैं, thigh support, leg space, everything is very good. और अगर आप यहाँ देखते हैं तो यहाँ आपको पॉकेट मिल जाती है टाइप सी, यहाँ आपको एसी वेंट्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। यहाँ से आप जो है ब्लोअर की स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ भी पॉकेट और ऊपर सनरूफ मिल जाती है, ये ग्रैब हैंडल मिल जाएगा। और पीछे के साइड आपको जो है इधर आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है। बीच में थंप इतना ज़्यादा कम है कि आराम से जो है पीछे तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं। तो ओवरऑल जो कंफर्ट है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बीच वाली रो तक आगे वाली सीट बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, उससे पीछे वाली सीट भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। अब कंफर्ट इसका चेक करते हैं थर्ड रो में। और एक चीज़ और मैंने नोटिस की, ये जो इसका आपको सीट बेल्ट वाला पार्ट मिलता है ये एडजस्टेबल नहीं मिलता, तो ये चीज़ थोड़ी सी और हो सकती थी, लेकिन इतनी सारी चीज़ें होने के बाद ये चीज़ें नज़र ही नहीं आती है कहीं ना कहीं। बाकी अगर आप हेडरूम की बात करते हैं तो ये भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके रिवर्स यानी कि थर्ड रो की, कि क्या कुछ चीज़ें इसके थर्ड रो में मिल जाती है। रो में जाने के लिए आपको जो है स्टेप दिए हुए हैं, एक दो और फिर उससे ऊपर, तो यहाँ से आप जो है थर्ड रो में एंटर कर सकते हैं। अब यहाँ से मैंने डोर उसका बंद कर लिया है। अब मैं आपको जो है स्पेस दिखाने वाला हूँ। तो भाई कंफर्ट तो है, ऐसा नहीं कहेंगे कंफर्ट नहीं मिलता, कंफर्ट ओवरऑल है इसके अंदर। अगर आप देखते हैं तो यहाँ मैं लाइट भी जला देता हूँ, तो कुछ इस तरीके कंफर्ट मिलता है। थाई सपोर्ट भाई बिल्कुल ही नहीं है। अगर मैं पीछे वाली सीट पे इधर बैठता हूँ तो ये आगे वाली सीट जो है बिल्कुल ही एडजस्ट है। अब इसके अंदर आराम से मैं जो है बैठ पा रहा हूँ, कोई इशू नहीं है। लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए अगर मैं चाहूँ कि बिल्कुल ही मेरे को एक लंबा जो है सफ़र तय करना है इस सीट पे बैठ करके, तो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं रहेगा। बीच बीच में हमें उतर के थोड़ा अपने आप को सीधा करना पड़ेगा। तो बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा है और शॉर्ट डिस्टेंस के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी सीट मिल जाती है। तो यानी कि जो सीटों का कंफर्ट है अच्छा मिलता है, कोई इसमें दोहराए नहीं है। अब एक बार बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। तो यहाँ से बूट स्पेस इसका एक्सेस हम कर सकते हैं। तो कुछ इतना इसके अंदर बूट स्पेस देखने को मिल जाता है जब तीनों ही रो ऊपर रहेगी। जब तीनों ही रो जब इसके नीचे रहेगी तब हम एक बार बात कर लेते हैं कितना बूट स्पेस इसके अंदर मिलेगा। एक बार मैं इसको फोल्ड कर लेता हूँ, फिर मिलता हूँ आपसे। कुछ इतना बूट स्पेस इसके अंदर मिल जाता है जो कि मैसिव है और यहाँ से जो है आप इसको नीचे गिरा सकते हैं और यहीं से जो है इसको आप अनलॉक कर सकते हैं और बिल्कुल ही टम्बल डाउन हो जाती है, जिसकी वजह से आपको एक मैसिव स्पेस मिलने लग जाता है। यहाँ अगर आप देखते हैं, यहाँ भी आपको हाइड्रोलिक स्टड्स देखने को मिलते हैं और पीछे भी लॉक अनलॉक के जो है यहाँ बटन देखने को मिल जाएंगे। तो ओवरऑल जो स्पेस है अच्छा है बूट स्पेस में भी, लेकिन जब आप इसको जब थर्ड रो को ओपन कर देते हैं तब थोड़ा सा स्पेस इसके अंदर कम हो जाएगा, इतना स्पेस इसके अंदर बचता है। इसका मैंने ओपन कर दिया है और 2.2 लीटर का एक डीजल इंजन मिल जाता है और पावर फिगर्स काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, इंसुलेशन वगैरह आपको प्रॉपर देखने को मिलता है। अब वहीं अगर हम बात करते हैं पावर की, 172.45 bhp निकाल के देता है और टॉर्क की बात करते हैं अराउंड 370 Nm का टॉर्क निकाल के देता है। अभी ऑटोमेटिक वेरिएंट खड़ा है, मैनुअल भी आपको जो है इसके अंदर अवेलेबल हो जाएगा। वहीं अगर हम बात करते हैं फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो 57 लीटर के आसपास का इसके अंदर फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसके अंदर मिल जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। माइलेज की बात कर लेते हैं, डीजल है तो माइलेज आपको 9 से 10 तक की सिटी के अंदर निकाल के दे देगा और 12 से 13 तक की आपको हाईवेज पे जो है माइलेज निकाल के दे देगा। इंसुलेशन की बात करते हैं तो इंसुलेशन प्रॉपर इसके अंदर लगाई गई है। इवन इसके बॉनट के ऊपर भी इसके अंदर जो है इंसुलेशन लगाई गई है, जिसकी वजह से इंजन नॉइस आपके केबिन तक बिल्कुल भी नहीं आती है। काफ़ी ज़्यादा स्मूथली आप जो है ड्राइव को एंजॉय कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है इसके हुड के अंदर मिल जाती है। काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन महिंद्रा का इंजन मिल जाता है। अगर आप बात करते हैं इस इंजन की कैपेसिटी कितनी है, तो भाई मैंने आपको बताया ही था दिल्ली से लंदन ये इंजन गाड़ी का जो है गया हुआ है। ये Scorpio N बेसिकली गई हुई है, तो कहीं ना कहीं इस पर तो दो राय है ही नहीं कहीं। इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात कर ली, फीचर्स की बात कर ली, कंफर्ट की बात कर ली, स्पेस की बात कर ली, साइज़ की बात कर ली, चीज़ों के बारे में बात कर ली भाई। अब मेन कंसर्न आता है प्राइसिंग का। अब जो प्राइसिंग है ना यार दोस्तों, मतलब इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव प्राइसिंग है, इतनी बड़ी गाड़ी सनरूफ के साथ, चारों डिस्क, इतना बड़ा इंजन, पूरा ही स्पेस कमाल का, सारी चीज़ें मिला के आपको एक टॉप एंड वेरिएंट मिलता है विद टू व्हील ड्राइव, मतलब रेयर व्हील ड्राइव के साथ मिलता है। प्राइसिंग क्या है, एक्स शोरूम जो प्राइसिंग है Scorpio N Z eight L luxury की बीस लाख सतहत्तर हज़ार नौ सौ एक रुपये के आसपास की जो है एक्स शोरूम प्राइसिंग है। और ऑन रोड जाते जाते चौबीस लाख चौहत्तर हज़ार पाँच सौ बासठ रुपये के आसपास की जो है ये ऑन रोड डेली कॉस्ट कर देती है। ऑन रोड प्राइसिंग है काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, twenty four lakh seventy four thousand five hundred and sixty two rupees की ऑन रोड डेली कॉस्ट कर देती है। इस प्राइस पॉइंट पे आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन प्रोडक्ट मिल जाता है। मैं आपको बताऊँ ना कि ये जितने भी प्रोडक्ट्स आ रहे हैं ना मार्केट में, टोयोटा के हो गए, वो गाड़ियाँ अच्छी हैं, मैं बुराई किसी की भी नहीं कर रहा, लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप का बजट ही तीस लाख रुपए है और आपको पचास लाख वाला फील चाहिए, मतलब पचास लाख वाली ही गाड़ी चाहिए, तो भाई इसके लिए जाओ। कैसा लगा वीडियो मेरे को comment करके जो बताना है। इस वीडियो में मैंने रिव्यू नहीं किया है, इस वीडियो में मैंने अपना इमोशन जो है रिवील किया है इस गाड़ी के लिए। Thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। बाकी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank for watching this video.